आप भी मेरी तरह टेंचन में आ रहे हो कि अभी गाजर का सीजन जाने वाला है और गाजर का अलवा तो अभी खाया है नहीं है बना कि आप खाना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए है अगर यह सोच रहे हो कि हमें घंटों लग जाएगा तो यह आपकी गलत फिमी है कम से कम आप गड़ी में देख लेना 15 मिनट से आपको हलवा बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा नमस्कार, मेरा नाम सिता कुमाओद और मेरे चैनल सिता स्कुकिंग में आपका एक नए वीडियो में स्वागत है गारंटी से बोल रही हूँ, 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को फेमली प्रेंस के साथ में सेर करना और लाइक करना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब लेना गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने गाजर को छिलका निकालके रपली काट लिए आप देख सकते हो कितनी बड़े बड़े टुकडे में मैंने काटा है अभी एक कड़ाई लेंगे, कड़ाई आपको बड़ी लेना है और उसमें जितना कौंटिटी में आप गाजर का हल्वा बना रहे हो उसी साब से थोड़ा गी डाल लेना मैं 2 kg गाजर का हल्वा बना रही हूँ तो मैं आदी कटोरी गी की डाल रही हूँ गी गरम होने के बाद में ये रफली काटी हुई गाजर डाल देंगे इसमें और कम से कम हाई गेस भी इसको दो से तीन मिनट बुनना है तीन मिनट से जादा नहीं बुनना है गी में बुनने से अलवा में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और आपका जल्दी बनके त्यार हो जाएगा और एकदम गजब का अलवा बनेगा आप तो कहोगे ही नहीं कि ये कदुकस करके हमने हलवा नहीं बनाया है बहुत ही अच्छा लागेगा दो मिनट होगे है गाजर को मुझे बुनते हुए अच्छे से देख सकते हूँ आप कलर आ गया है अभी इसमें डालेंगे दूद दूद आपको पहले से गरम करके लेना है गरम दूद डालेंगे तो दूद फटेगा नहीं और एकदम टेस्टी अलवा बनके त्यार होगा मैं दो केजी गाजर ली हूँ तो उसमें एक लेटर दूद डाल रही हूँ आप कम डालना चाते हो तो कम भी डाल सकते हो लेकिन एकदम फाइनल टेस्ट आएगा कि हमने कदुकस करके ही गाजर का अलवा बनाया है और आपको तो कदुकस करके जैसे हलवा बनाते हो उसे भी गजब का लगेगा ये मेरी गैरेंटी है एक बार इस तरीके से हलवा बनाके जुरू ट्राइकरना और कमेंड करके बताने के आपके हलवा कैसा बनाया है दूर डालके मैंने दो मिनट तक रेगूलर चमच ला लिया है और अभी इसको डख देंगे डखन लगाने के बाद में बीच बीच में इसको चेकरते जाएंगे ताकि नीचे दूर चिपगने जाए तले में अगर आपको इसमें मावा डालना है अगर मार्केट से लेके आते हो तो मार्केट से भी लेके आ सकते हो लेकिन आज गर में ही मावा बनाएंगे और वो भी गजब का मामा और वो भी 5 मिनट में आपका मावा बनके त्यार हो जाएगा मैं तो यही सेजेस करूँगी कि आप मार्केट से मावा नल आके गर पे ही मावा बनाके हलवे में या फिर कोई भी काम में लेना हो आप गर पे ही मावा बनाओ का comment करके जुरूर बताना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को like share करना और family friends के साथ में वीडियो को जादा से जादा share करे ताकि वो भी घंटों का काम मिंटों में कर सके और साथ में ही बेल आइकन भी दबाना ताकि आने वाले नए वीडियो की अलग से निकाल सकते हो, लेकिन यह मावा देख सकते हो, कितना गजब का बना है, मावा हमारा बनके त्यार हो गया है, गेस बंद कर देंगे अभी, और इधर हमारी गाजर भी पक के त्यार हो गई है, अच्छे से उबल गई है यानि, देख पा रहे हो, जो इसमें दूद डाल है मैंने बराबर आपको 15 मिनट दिया था कि 15 मिनट में आपको हलवा बनाके बताउगी 7-8 मिनट हो गया है गाजर अची से फग गई ए आपको क्या करना है भी 7-8 मिनट में या तो चमसे आपको छोटी-छोटी टुकड़े का लेना है अगर चमस से नहीं काना चाते हो तो यह एसी मतनी तो होगी आपके पास में उस मतनी से आप ऐसे इसको दबा-दबा के छोटी-छोटी टुकड़े का लेने है या तो आप बड़ा गिलास हो आपके पास में तो उसे भी कर सकते हो लेकिन मैं मतनी से कर रहे हूँ बहुत ही गजब का अलवा बनेगा और आप तो कहोगे ही नहीं कि हमने ये गज़र का कदूकस करके अलवा नहीं बनाए है बारिक बारिक टुकडे का लेने है तीन से चार मिनट लगेगा तीन सी चार मिनट सी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको इदेख सकते हो कितना बारिक बारिक टुकड़ा हो गया है फाइनल अभी हमारा गाजर का लुक आई गया है हलवे में आप देख सकते हो अभी चमा से मिक्स कर लेंगे आप देख पा रहे हो कितने अच्छे से चोटी चोटी टुकड़े हो गए है यह चोटी सी 10 रुपे की मतनिया में कितनी काम में आती है आज आपको पाता चला होगा अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए इसको और पका लेंगे ताकि इसमें जो भी थोड़ा बहुत पानी बचा है वो भी सुख जाए पानी पुरा सुखने के बाद में जो हमने मावा बनाया था वो मावा इसमें डाल देंगे अगर आप मार्केट से मावा लेके आना चाते हो तो वो भी डाल सकते हो बिना मावा के भी आप बना सकते हो अगर आपके पास में घर पे भी मावा नहीं बनाना चाते हो मार्केट सी भी नहीं लाना चाते हो तो आप इसमें तोड़ा सा मिलक पाउडर एड़ कर सकते हो वो भी मावा का ही काम करेगा अगर आप मिलक पाउडर भी नहीं डालना चाहते हो तो ऐसे भी आप हलवा बनाओगे तो बहुत गजब का बनेगा मवा जो मैंने बनाया था वो इसमें मैंने डाल दिया है अभी अच्छे से मिक्स करके एक मिनट और पकल लेंगे एक मिनट बाद में इसमें चीनी डाल देंगे चीनी आप अपने टेस्ट के नूर सार कम ज़्यादा डाल सकते हो मैंने दो केज़ी गाजर ली थी और एक केज़ी दूद लिया था मैं इसमें 700 ग्राम चीनी डाल रही हूँ यानि 1,5 किलो से ज़़दा ही डाल रही हूँ क्योंकि अभी गाजर बहुत ही मीटी आ रही है अची से पकी हुई गाजर है तो मिठी गाजर है मिठी गाजर है आपकी नहीं है हाई गेस पे, अभी थोड़ा सा गिय हो डाल देंगे जो बचा के रखा था फरीी में बताया था खटे हुए ड्राइप रूट डाल दीये यह हमारा टेष्टी, अलवायों वाला टेष्ट वाला गाजर का हवा बनके त्यार है, टोटल मैंने 15 मिनट बताया та पंदरा मिनट में हमारा हल्वा बन के त्यार हो गया है ये मेरी गरंडे के साथ में बोल रही हूँ आप इसी तरीके से बनाना और इंजोई करना पंदरा मिनट से आपको ज्यादा ट्राइम नहीं लगेगा और अभी फाइनली हमारा हल्वा बन के त्यार हो गया है इसको मैंने बड़े बाउल में निकाल लिया है बहुत ही गजब का अलवा बना है इस तरीके से आप अलवा बना के जरूर ट्राइकना आप देख सकते हो मैं इसका टेक्शर दिखा रही हूँ वाओ कितना मस्त अलवा बना है अगर आप बड़ी से बड़ी ओटल में से भी गज़र का लेक्या होगे तो इतना टेस्टी आपको अलवा नहीं लगेगा बहुत ही गजब का अलवा बना है आज का मेरा गाजर का अलवा बनाने का तरीका कैसा लगा कमेंट बोक्स में जरूर बताना और आपका एक लाइक सेर कमेंट से हमारा ओशला बढ़ता है और हमें वीडियो भी मैंने मेरे चैनल पे डाला है वो भी आप जाके जरूर देखना तीनों हलवा वमारा बनके त्यार हो गया है बहुत ही गजब का अलवा बना है तीनों में से आपको ज्यादा कौन सा पसंद आया वो भी मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो पसंद आई तो प्लीज फेमिली प्रेंट्स के साथ में वीडियो को सेर कना ना भूले और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ले ना मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाबाई